वेल्कम बैक स्टुडेंस हमारे तीसरे सेशन में जहां पर हम बात करें डिस्कवरी आफ प्लांड ग्रोथ ओमन के बारे में और इस वीडियो में हम बात करने वाले वेंट्स एक्स्रेमेंट के बारे में इसमें हम देखेंगे कि वेंट्स ने कैसे एक्स्रेमेंट किया था किन चीजों के साथ इन्होंने एक्पिमेंट किया था और फाइनली इन्होंने अपना कंट्रिूजन क्या दिया दो चलो शुरू करते हैं वेंट के एक्पिमेंट के साथ अब वेंट ने लगबक इन यर ऑफ 1928 एक्पिमेंट किया मतलब बैसन और जर सबसे पहले चार्स डाविन मतलग फादर और सन की जोडी ने एकुछ और अब मायका का इस्तमाल किया था अब उनकी एकुछ मटिवेशन मिला और कुछ आइडियाज भी मिले तो इन्हों ने अपना experiment कैसे किया और bison और jason से इनका experiment कैसे अलग था तो vent के experiment में इन्हों ने भी agar slaps मतलब gel blocks का ही इस्तमाल किया था ठीक bison और jason के जैसे लेकिन एक हलका सा difference था इन्होंने क्या किया इन्होंने उस keleptile के tip को काटा और agar slab के उपर agar blocks के उपर उसे place कर दिया अब इनका मानना ये था कि bison और jason ने कहा था कि ये जो substance है ये कैसा है ये actually water soluble है और इसलिए इनका मानना था कि ये जो भी water soluble material है वो tip से नीचे की हो जाता है और इसी वाज़े से ये अगाल slab में precipitate हो जाएगा अब इनकी experiment से ये भी नज़र आया कि इनका ये जो hypothesis था ये बिल्कुल सही था इन्होंने इनके experiment में क्या किया तो इन्हों ने इनके experiment ने tip-less calyptiles को दिया अब इन्होंने control condition को रखा जहां पर उसकी tip को उन्होंने काट दिया था और देखा कि यहां पर कोई भी curvature कोई भी बेंट नहीं है अब इन्होंने की next step में क्या किया कि इन्होंने उस tip-less calyptiles के जगा पे अपना अगार जिस पे इन्होंने tip से precipitated substance को ले लिया था सिर्फ उस अगार को वहां पर रखा और टिप को वहां से हटा दिया अब ऐसा करने पर क्या दिखा ऐसा करने पर इनको दिखा कि यह जो calyptile यह जो शूट है प्लांट की वह लाइट की दिशा में जूक रही है अब इन्होंने इनकी तीसरी स्टेप में क्या किया इन्होंने इस अगार स्लाप को जो ट्रीटेड अगार स्लाप से राइट उनकी पोजिशन को भी चेंज किया ठीक जैसे बाइसन और जैसे ने अगार स्लाप को रखा जा रहा है उस दिशा की विपरित दिशा में इसका वेंडिंग हो रहा है मतलब अपोसीट डायरेक्शन में बेंड हो रहा है अब ऐसा करने पर वेंट ने क्या कंट्रूजिट किया इन्होंने ये तो बता दिया था कि कंट्रोल कंडिशन में ठीक चा reen experiment थे इससे प्रूव करने के लिए और उनें क्या किया इनोंने उस अगार्स लाब में जो कूरीटेट अगार्स ट मादोत मिलग अइसा अगार्स लाब यह पता चल गया, इसके पीछे का जो रीजन है, वो टिप में होने वाले सब्स्टंस है, यह भी वेट ने प्रूब कर दिया, अब वेंट के जो एक्स्प्रिमेंट थे, उसे हमने देख लिया, देखते हैं इनके कंक्लूजन क्या निकला, तो इनके जो एक्स्प्रिमेंट का क आजाता है, मतलब कि अगर लाइट सोर्स इस साइट से आ रहा हो, तो इसका डिस्टिब्यूशन दूसरी साइट पे होता है, जिसकी वज़े से वहाँ पे सेल डिवीजन और सेल इलॉंगेशन होता है, और इस वज़े से यह करवेचर आ जाता है, इन्होंने ये भी बता दि के एक्परमेंट और उनके कंट्रूजन के बारे में, लेकिन अभी और खोज जारी है, और हम देखने वाले हमारी नेक्स सेशन में कैसे दो साइंटिस्ट्स, क्लॉक और तैमेल ने और जिन को कहा कहा से दूर निकाला और कितने टाइप के और जिन की खोज उन ने की, तो ब